प्रधान मंत्री नरेंद मोदी आज शाम बिहार में होंगे लेकिन उससे पहले वो बाबा नगरी देव घर पहुँचे हुए है जहाँ पर उन्होंने बाबा भोलेनात की पूजा अर्चना की है आप सवे सी ही तस्वीरे देख रहे होंगे कि कैसे प्रधान मंत्री नरेंद मोदी जारखन के देव घर पहुचे जहाँ पर उन्होंने नए बने एरपोर्ट का उदघाटन किया उसके बाद रोड शो करते हु वो देवघर के बाबा धाम पहुचे जहाँ पर उन्होंने पूजा अर्चना भी की है हम आपको तस्वीरे दिखाते हैं आप तस्वीरों में देख सकते हैं प्रधान मंत्री नरेंद मोदी मंदर के गर्गरे के भीतर बैठे हुए है जहाँ पर पंडों के द्वारा पूज अर्चना कराई जा रही है और प्रधान मंत्री नरेंद मोदी बड़े ही मन के साथ बड़े ही आस्था के साथ बाबा भोलेनात की पूजा कर रहे हैं अच्छी बात यह है कि 14 जुलाई से सावन की शुरवात हो रही है देवघर में दो साल के बाद श्रावनी मेला लगने ज पूजे हुए हैं जहां पर उन्होंने बाबा भोलेनात की पूजा अर्चना की है आप देख सकते हैं कि काफे अच्छी तरीके से पूजा करवाई गई है हर एक रिती रिवास को प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने मंदर के भीतर जो है वो निभाया है और बाबा भोलेनात की पूजा अर्चना की है उन्होंने शिवलिंग को कई बार नतमस्तक होकर प्रणाम भी किया और मंदर के भीतर पंडो के दवारे उनके माथे पर तिलग भी लगाया गया और जो भी नियम होते हैं मंदर के भीतर पूजा अर्चना करने की वो तमाम चीजें की गई है प्रधा पूरे दस किलोमेटर के रास्ते में लोगों की भीर लगी हुई थी प्रधान मंत्री नरीद मोदी को चाहने वाले उन्हें देखना चाहते थे एक बार और प्रधान मंत्री भी गाड़ी से बीच-बीच में निकल कर लोगों को वेव कर रहे थे उन्हें हाथ लाकर उनका पूली बच्चे भी जो है वो आज प्रधान मंत्री को देखने के लिए सरकों के किनारे पर खड़े थे जारखंड के लोगों का उत्साह अलग ही दिखाई दे रहा है क्योंकि प्रधान मंत्री नरीद मोदी आज जारखंड में है खास करके वो देवगर में है जब देवग आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि प्रधान मंत्री नरीद मोदी ने पूरे रिती रिवास के साथ बाबा धाम मंदर के भीतर पूजा अर्चना की है तीन चार पंडे अंदर मौजूद थे जिन्होंने प्रधान मंत्री नरीद मोदी को पूजा करवाई है शा घर में मंदर में जाकर फूजा अर्चना की है जिसकी तस्वीरे आपने अभी अभी देखी आप लाइफ सिटीज के साथ बढ़े रहें अगर अभी तक आपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो